इन दिनों जीला सिविल अस्पताल में स्वास्त स्वेधाओं का आभाव हमें सब बना रहता है। वर्तमान में डॉक्टरों की कमी से जूज रहा है। बारिश के मौसम के पानी बदलते ही अस्पतालों में मरीजों की तादात बढ़ने लगी है। रोजाना सैकडो मरीज इलाज के लिए दूर दूर के गाउं से बिजापूर जीला अस्पताल पहुच रही हैं। लेकिन डॉक्टरों की कमी से मरीजों को काफी परिशानियों का सामना करना पढ़ रहा है। इसके अलावा अस्पताल में कार्यत कई चिकित्सकों, नर्शों, ट्रेशर्ट, स्टाप के कर्मेचारियों नहीं रहती हैं। हॉस्पिटल में सबसे जादा परेशानिक ग्रामिन छेतरी की महलाओं को डिलेवेरी के दौरान होती है। महला चिकित्सकों की कमी के चलते मरीजों के स्वास्त के साथ खिलवाड हो रहा है। में बैठे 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 दस बजे कहर गए बोर होगा। में बैठे बैठे कोई दवाई नी कोई दौर नी कोई दौर नी तो फार सबीर जाए वहां सबीर आए। में बैठे बैठे लेकर क्या है विल्कुल आप देख रहे हैं। परिवार जन है उनके महिलाओं को दुख आप देख रहे हैं रोग आकर के विचारे को कितना तकलीफ है यहां की ब्योस्था बनी हुए यह डाक्टर किस प्रकार का इलाज कर रहे हैं और यहां पर जो ब्योस्था में जो लगे हुए जो करमचारी हैं उनकी जवाबदारी बन का जवार रहा वो बेहता अपत्ती जनक रहा तो यह इसके असल जिम्मेदार कौन हैं अगर आप इंक्वाइरी करते हैं तो कब तक आप किसी तरह की कारवाई का आसवासन दे पाएंगा सर्थ पॉरे डर्टर इस्टाप के जवाल्ती में तैनात रहते हैं के जो बी रहा तरफ नहीं गए इसलिए यह आज की स्थिति आई अब को मरीज की मिसंड्री श्टेंटिंग लग रहे हैं यहां पर अस्पटाल प्रबंदन की कोई लापरवाही नजर नहीं आ लिया सराथ स्पताल प्रबंधन का यह है कि जैसे खासकर 8 वजे हमारे OPD में OPD 9 वजे शुरू होता है इसलिए और अलग से उधर एक्स्ट्रा इस्टाप नहीं रहते हैं खासकर उधर फेजल्डी तरफ ले जाने के लिए लेकिन उनको बताया जाना था इस पस्ट्रूप से इसमें कमीद कि दिनी के अने का रहते हैं